नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए क्लास सिक्स की NCERT History के क्वेश्चन आंसर्स को लेकर के आया हूं। आज हम आप सभी लोगों के लिए Chapter 8 को लेकर के आए हैं। आज के इस चैप्टर का नाम है अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। आज हम इस चैप्टर में मौर्य साम्राज्य के विषय में अधिक से अधिक प्रश्नों को देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और आज के इस चैप्टर से हमको मिलता है प्राचीन भारत का इतिहास। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आप सभी लोगों को एक महत्वपूर्ण सूचना ये दे दें कि अब जिन लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स चाहिए हैं वो हमको 8577885934 इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज करें। ये नंबर आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और हम इसे वीडियो के अंत में आपको ये कमेंट बॉक्स में भी दे देंगे। ओके, तो आप वहां पर भी जाकर भी देख सकते हैं। और अगर आपको एनसीईआरटी के नोट्स चाहिए हैं तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करें। ओके, तो अगर आप आज ही ले लेंगे तो अच्छा रहेगा क्योंकि आज हम स्पेशल ऑफर चला रहे हैं, 50% की छूट है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। सबसे पहला प्रश्न दिया जा रहा है, मौर्य साम्राज्य की स्थापना लगभग कितने वर्ष पूर्व हुई थी? ऑप्शन ए 2000 वर्ष पूर्व, ऑप्शन बी 2300 वर्ष पूर्व, ऑप्शन सी 2500 वर्ष पूर्व, ऑप्शन डी 3000 वर्ष पूर्व। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम अब हम आपको बताते हैं। इसका answer D B, okay, option B बिल्कुल करेक्ट है। अर्थात मौर्य साम्राज्य की जो स्थापना हुई थी ये आज से लगभग 2300 साल पहले हुई थी, अर्थात 2300 वर्ष पूर्व हुई थी। और इसका जो संस्थापक था उसका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। इनसे आप सभी लोग भली भांति परिचित होंगे। और इनके जो गुरु थे उनका नाम था चाणक्य, जिनको कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता था। तो कौटिल्य ने साम्राज्य स्थापना में चंद्रगुप्त की सहायता की थी। ओके, देखा जाए तो ये इसकी स्थापना जो थी वो नाम चंद्रगुप्त का था, लेकिन इसका जो पूरा श्रेय जाता है वो कौटिल्य को ही जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो को, जो कि आप सभी लोगों के सामने है। क्वेश्चन नंबर दो दिया जा रहा है, कौटिल्य द्वारा लिखित प्रसिद्ध पुस्तक का नाम निम्नलिखित में से क्या है? Option A Ashtadhyayi, option B Arthashastra, option C Malabikagnimitram, option D Abhijnana Shakuntalam. तो जल्दी से इसका आंसर भी हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि दूसरे का कौन सा सही होगा, ए, बी, सी या फिर डी। कि कौटिल्य अर्थात चाणक्य ने जो पुस्तक लिखी थी उसका नाम क्या है। चलिए इसका आंसर अब हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात कौटिल्य जिनका नाम चाणक्य है या फिर इनको हम विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं, तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम है अर्थशास्त्र। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र तथा पाणिनि अध्यायी अष्टाध्यायी की रचना की थी। इसके बाद में जो मालविकाग्निमित्रम है और अभिज्ञान शाकुंतलम है, ये दोनों रचनाएं हैं कालिदास जी की। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है।
मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजाओं, राजा हुए। इन राजाओं का सही वंशानुक्रम निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन ए, सबसे पहला राजा था चंद्रगुप्त, दूसरा था अशोक, तीसरा था बिंदुसार, या फिर ऑप्शन बी, सबसे पहला राजा अशोक, दूसरा बिंदुसार, तीसरा चंद्रगुप्त, या फिर ऑप्शन सी, पहले बिंदुसार फिर चंद्रगुप्त और फिर अशोक, या फिर ऑप्शन डी, पहले चंद्रगुप्त फिर इसके बाद बिंदुसार और इसके बाद अशोक। तो मौर्य वंश के जो तीन बहुत ही महत्वपूर्ण राजा हुए हैं उनके नाम यहाँ पर दिए गए हैं। आपको ये बताना है कि सबसे पहले कौन था, इसके बाद में कौन था, इसके बाद में कौन था, अर्थात इनका सही वंशानुक्रम बताना है। ओके, तो इसका आंसर जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए इसका सही आंसर हम आपको बताते हैं। इसका सही आंसर है डी, अर्थात सबसे पहले चंद्रगुप्त राजा बना था जिसने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। इसके बाद में बिंदुसार जो कि जो तो ये चंद्रगुप्त का पुत्र था, ठीक है, और इसके बाद में अशोक जो कि बिंदुसार का पुत्र था, ठीक है, अशोक बिंदुसार का पुत्र था और बिंदुसार चंद्रगुप्त का पुत्र था। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। आप सभी लोगों के सामने मौर्य साम्राज्य की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी थी? Option A Pataliputra, option B Ujjain, option C Takshashila, option D Sanchi. तो जल्दी से इसका आंसर भी हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि चौथे का ए सही होगा या बी सही होगा या डी सही होगा या फिर सी सही होगा। चलिए इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात जो मौर्य साम्राज्य है इसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। इसकी व्याख्या भी आपको यहाँ पर मिलती है। दिया जा रहा है कि उज्जैन, तक्षशिला और पाटलिपुत्र मौर्य साम्राज्य के महत्वपूर्ण नगर थे। तक्षशिला उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था। उज्जैन उत्तरी भारत से दक्षिण भारत जाने वाले रास्तों में पड़ता था। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अशोक के शिलालेख निम्नलिखित में से किन स्थानों पर प्राप्त हुए हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, और ये प्रश्न अक्सर पूछा भी जा चुका है। ओके, तो इसके चार ऑप्शन, पांच ऑप्शन यहाँ पर दिए जा रहे हैं। कंधार, ब्रह्मगिरी, ऑप्शन इसका तीसरा है जौगढ़, या फिर चौथा गिरनार, या फिर पांचवा लुम्बिनी। तो आपको बताना है इन कूटों की मदद से कि कौन सा ऑप्शन सही है, अर्थात ऑप्शन ए केवल एक सही, अर्थात केवल एक और पांच सही है, केवल कंधार और लुम्बिनी से अशोक के जो अभिलेख हैं वो हमको मिले हैं शिलालेख, ठीक है। या फिर ऑप्शन बी दूसरा और तीसरा सही है, अर्थात ब्रह्मगिरी और जौगढ़ से सिर्फ हमको अशोक के शिलालेख मिले हैं। या फिर ऑप्शन सी जो दिया जा रहा है कि केवल पांच, अर्थात अशोक के शिलालेख हमको सिर्फ लुम्बिनी से मिले हैं। या फिर डी एक दो तीन चार पांच, अर्थात इन पांचों जगहों से हमको अशोक के शिलालेख मिले हैं। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। सिर्फ यही पांच नहीं और भी कई जगहें ऐसी हैं जहां से हमको अशोक के शिलालेख मिले हैं जो कि यहाँ पर दिए गए हैं। अशोक के शिलालेख कंधार, लंपक, इसके बाद में मनसेहरा, शहबाजगढ़ी, इसके बाद में कलसी, टोकरा, मेरठ, बहादुरपुर जो कि दिल्ली में है, इसके बाद में लुम्बिनी, रामपुरवा, लोरिया, अर्राज, गुज्जर, सारनाथ, कौशाम्बी, रूपनाथ, सांची, पनगुरिया, गिरनार, जौगढ़, कलिंग, इसके बाद में सोपारा, सन्नाती, इसके बाद में मस्की, एरुगुड़ी और इसके बाद में ब्रह्मगिरी। तो इन जगहों से हमको अशोक के शिलालेख प्राप्त हुए हैं। ये सभी जगह हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अक्सर पूछा जा सकता है, किसी भी एक स्थान का नाम ले देगा या फिर दो का ले देगा या फिर तीन का ले देगा और कई और नाम ले देगा और आपसे पूछेगा कि निम्नलिखित में से किन स्थानों से हमको अशोक के शिलालेख प्राप्त हुए हैं। अशोक के शिलालेख ही बहुत ही महत्वपूर्ण थे, तो इन सभी नामों को आप लोग याद कर लीजिएगा। ओके, तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप सभी लोगों के सामने है, दिया जा रहा है निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं, असत्य हैं। ठीक है, तो असत्य बताना इसमें, अर्थात कौन सा कथन गलत है। पहला कथन दिया जा रहा है कर अनियमित ढंग से एकत्रित किए जाते थे, अर्थात जो पहले कर लिया जाता था, टैक्स लिया जाता था, वो अनियमित ढंग से एकत्रित किया जाता था। किसके साम्राज्य में? मौर्य साम्राज्य में। या फिर कथन दूसरा, नजराना राज्य द्वारा नियमित रूप से लिया जाता था, अर्थात जो मौर्य साम्राज्य में नजराना लिया जाता था ये नियमित रूप से लिया जाता था। या फिर तीसरा कथन, जहां पर सम्राट का सीधा शासन था वहां राजा द्वारा नियुक्त अधिकारी कर वसूलते थे, अर्थात जब मौर्य साम्राज्य में जहां तक सम्राट का सीधा शासन चलता था वहां पर राजा द्वारा कुछ नियुक्त अधिकारी होते थे जो कि कर वसूलते थे। तो इन तीनों में से कौन सा कथन गलत है? नीचे दिए गए कूट की सहायता से आपको उत्तर चुनना है। ऑप्शन ए केवल पहला वाला कथन गलत है, या फिर ऑप्शन बी अर्थात पहला और दूसरा ये दोनों कथन गलत हैं, या फिर ऑप्शन सी केवल दूसरा कथन गलत है, पहला और तीसरा सही है, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई भी कथन गलत नहीं है, सभी कथन सत्य हैं। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आपका आंसर हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। क्यों? क्योंकि इससे पता चलता है कि आप लोग कितना पढ़ रहे हैं और इससे आपका कॉन्फिडेंस भी थोड़ा सा हाई होता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और बताते हैं इसका आंसर क्या होगा। इसका ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात केवल एक और दो गलत हैं, बाकी जो तीसरा वाला है ये सही है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। दिया जा रहा है कि कथन एक और दो गलत हैं तथा कथन तीन सत्य है। कर नियमित ढंग से इकट्ठे किया जाते थे, जो यहाँ पर दिया रखिए अनियमित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे। तो जो कर होते थे पहले मौर्य साम्राज्य में ये नियमित रूप से इकट्ठे किए जाते थे। वहीं जो नजराना है ये अनियमित रूप से जब भी संभव हो सकता था विभिन्न चीजों के रूप में प्राय ऐसे लोगों से लिए जाते थे जो कि स्वेच्छा से इसे देते थे, अर्थात जो भी व्यक्ति देना चाहता था स्वेच्छा से उससे लिए जाते थे। और जो ये कर होते थे इनको देना चाहे या न देना चाहे उसे देना ही पड़ेगा। इसके बाद में पाटिल पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों को इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। कहां पर? एक तो पाटलिपुत्र है और पाटलिपुत्र के आसपास के जो इलाके होते थे वहां पर मौर्य साम्राज्य की जो वहां के जो सम्राट थे उसका सीधा नियंत्रण होता था। और यहाँ पर कर वसूली के लिए राजा द्वारा अधिकारी नियुक्त किए जाते थे। ठीक है, चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को, जो कि आप सभी लोगों के सामने है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। दिया जा रहा है कि मौर्य प्रशासक, मौर्य प्रशासन में के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, राजकुमारों को अक्सर प्रांतों में राज्यपाल अर्थात गवर्नर के रूप में भेजा जाता था। दूसरा कथन है, जो राजा के आदेश का उल्लंघन करते थे अधिकारी उन्हें सजा देते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। इसके बाद में तीसरा कथन है, अधिकारियों के क्रिया क्रियाकलाप पर नजर रखने के लिए जासूस होते थे। तो इन तीनों कथनों में से कौन से कथन सही हैं ये आपको बताना है। अर्थात ऑप्शन ए केवल पहला कथन सही है और दूसरा तीसरा कथन गलत है, या फिर ऑप्शन बी अर्थात पहला और दूसरा कथन सही है और तीसरा कथन गलत है, या फिर ऑप्शन सी अर्थात केवल तीसरा कथन सही है और पहला दूसरा कथन गलत है, या फिर ऑप्शन डी अर्थात कि तीनों ही कथन सही है। तो जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इनका कौन सा कथन सही होगा, ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। चलिए इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है, ये तीनों ही कथन सही दिए जा रहे हैं। ओके, अब इसकी थोड़ी सी व्याख्या दी जा रही है, इसको भी देख लेते हैं। तीनों कथन सही हैं। कुछ हद तक जो छोटे-छोटे प्रांत होते थे, छोटे क्षेत्र होते थे, वहां पर जैसे कि पाटलिपुत्र, ठीक है, पाटलिपुत्र से नियंत्रण रखा जाता था। अब वहां राजकुमारों को राज्यपाल के रूप में भेजा भी जाता था। इसके लिए यहाँ पर एक पॉइंट भी दिया जा रहा है कि अधिकारियों के क्रियाकलाप पर नजर रखने के लिए जासूस होते थे। अनेक संदेश वाहक संदेश पहुंचाने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे। अब होता क्या था कि जो अधिकारी राजा नियुक्त करता था कि आप वहां पर जाकर के कर वसूलेंगे या फिर किसी व्यक्ति को जो भी आ, जो तो नियमों का उल्लंघन करता है उसको आप दंड देंगे, उसकी भी जासूसी कराते थे मौर्य साम्राज्य के जो शासक थे वो, जो वहां के सम्राट थे वो, उसके लिए कुछ जासूस रखे जाते थे। अब जो जो जासूस थे वो जासूसी करके और राजा तक खबर पहुंचाने के लिए वो संदेश वाहक के रूप में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो तो घूमते रहते थे, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर एट आप सभी लोगों के समक्ष है। तो क्वेश्चन नंबर एट में पूछा जा रहा है कि मौर्य प्रशासन से जुड़े निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा। ये पूरे पांच चार कथन दिए जा रहे हैं, जो कि यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। आप लोगों को दिख रहा होगा एक दो तीन चार और तीन नहीं, एक दो चार और तीन दिया जा रहा है। यहाँ पर होगा, यहाँ पर होगा तीन, यहाँ पर चार होगा। ओके, तो ये थोड़ा सा मिस्टेक है यहाँ पर, आप लोग इसको ध्यान में मत रखिएगा। ओके, तो पहला कथन है, प्रदेशों में रहने वाले लोग मौर्य अधिकारियों को नजराना भेज दिया करते थे। ठीक है, इसके बाद में दूसरा कथन है, भेजने या फिर भेंट होगा, ठीक है, नजराना या फिर भेंट दिया करते थे। इसके बाद में दूसरा कथन है, आधुनिक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इलाके मौर्य साम्राज्य के अंदर थे। दूसरा कथन है, प्रदेशों में रहने वाले लोग मौर्य अधिकारियों को नजराना भेंट दिया करते थे। इसके बाद में जो, इसके बाद में चौथा कथन दिया जा रहा है अर्थात तीसरा, मौर्य प्रशासन के छोटे क्षेत्रों या प्रांतों पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था। तो इन चारों कथनों में से कौन से कथन सही हैं ये आपको बताना है, ठीक है। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इसका कथन ए सही होगा या बी सही होगा या फिर सी या फिर डी। चलिए इसका आंसर कथन ए में दिया है कि केवल एक सही है, कथन बी अर्थात कथन बी में दिया है केवल तीसरा कथन सही है, या फिर कथन सी में दिया जा रहा है, ऑप्शन सी में दिया जा रहा है केवल एक और दो सही है, या फिर ऑप्शन डी में दिया जा रहा है कि एक दो तीन चार चारों कथन सही हैं। तो इसका आंसर हम आपको बताते हैं, इसमें ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात ये चारों कथन सही हैं। अब इसकी यहाँ पर व्याख्या भी दी जा रही है, तो व्याख्या को भी देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दिया जा रहा है कि उपरोक्त तो चारों कथन सही हैं। मौर्य साम्राज्य के में छोटे प्रांतों पर प्रांतीय राजधानियों द्वारा नियंत्रण रखा जाता था। अब इसमें जो उज्जैन और तक्षशिला ये प्रांतीय राजधानियां थीं, ठीक है। इसके बाद में दो पॉइंट दिए जा रहे हैं। कुछ हद तक जो पाटलिपुत्र है इसको ये राजधानी थी किसकी, मौर्य साम्राज्य की, ठीक है। तो मौर्य साम्राज्य में जो पाटलिपुत्र थी इससे इन क्षेत्रों, ठीक है, पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों में राजकुमारों को राज्यपाल के रूप में भेजा जाता था और वहां पर राजकुमारों को भेज करके उनसे नियंत्रण रखा जाता था। परंतु इन जगहों पर जो स्थानीय परंपराएं होती थी, वहां के जो नियम होते थे, उनमें किसी प्रकार का बदलाव नहीं आता था, ठीक है। वहां के वही नियम रहते थे और वहां पर वही जो तो परंपराएं रहती थी। केवल जो राजकुमार वहां पर भेजे जाते थे वो राज्यपाल के रूप में वहां पर रहते थे, वहां पर वो किसी प्रकार का नियम नहीं बनाते थे और ना ही वहां की परंपराओं को बदलवाते थे। इसके बाद में दूसरा पॉइंट इसी में दिया जा रहा है कि मौर्य शासक आवागमन के मार्गों पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे। यहाँ से उन्हें संसाधन, कर और नजराना भेंट के रूप में प्राप्त होता था। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को, जो कि ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये स्पेशली आपके UPSC प्रीलिम 2020 अर्थात 2020 के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर नौ दिया जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा या फिर से कथन सत्य है या फिर है। तो पहला कथन दिया जा रहा है उत्तर पश्चिम कंबल के लिए प्रसिद्ध था, अर्थात जो मौर्य साम्राज्य का उत्तर पश्चिम वाला इलाका था वो कंबल के लिए प्रसिद्ध था और यहाँ से संसाधनों संसाधन नजराने के रूप में एकत्रित किए जाते थे। इसके बाद में कथन नंबर दो अर्थात जो दूसरा कथन दिया जा रहा है, दक्षिण भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था और यहाँ से संसाधन नजराने के रूप में एकत्रित किए जाते थे। या फिर कथन नंबर तीन अर्थात कथन तीसरा, मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के विचार अर्थशास्त्र में लिए गए हैं। इसके, इसका आंसर जल्दी से आप लोग दीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं। एक दो तीन कथन दिए गए हैं, इसके लिए आप कुछ कूटों की मदद ले सकते हैं। पहला कूट केवल एक कथन सही अर्थात केवल पहला कथन सही है और दोनों कथन गलत हैं, या फिर ऑप्शन बी केवल एक और दो सही है तीसरा गलत है, या फिर ऑप्शन सी केवल एक और तीन सही है और जो दूसरा कथन है वो अलग गलत है, या फिर ऑप्शन डी एक दो तीन तीनों कथन सही हैं। जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आप लोगों से हमें एक ही उम्मीद रहती है कि आप लोग हमारे आंसर देने से पहले कमेंट बॉक्स में आंसर दिया करें।
चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। ओके, अर्थात केवल एक और दूसरा कथन सही है, जो तीसरा कथन है वो गलत दिया जा रहा है। इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। अर्थशास्त्र में लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने की, सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। संभव है कि यहाँ से, यहाँ से संसाधन नजराने के रूप में एकत्रित किए जाते थे। अर्थात जो उत्तर पश्चिम में से जो नजराने लिए जाते थे वो कंबल के रूप में लिए जाते थे, और जो दक्षिण भारत से लिए जाते थे ये सोने और कीमती पत्थरों के रूप में नजराने लिए जाते थे। इसके बाद में जो अर्थशास्त्र में हमको बात मिलती है तो अर्थशास्त्र में चंद्रगुप्त के नहीं बल्कि कौटिल्य के विचार मिलते हैं। अर्थशास्त्र के रचयिता कौटिल्य ही है, इनका नाम चाणक्य था और इन्हें विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता था। कौटिल्य को हम कई नामों से जानते हैं, इसमें से एक चाणक्य है, एक विष्णुगुप्त है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं question number four ten. Okay, four ने टेन, सॉरी यहाँ पर मैं फोर कह गया था। तो दसवां क्वेश्चन दिया जा रहा है कि चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, उसका नाम क्या था? अर्थात जो पश्चिमी एशिया है वहां के यूनानी राजा हैं जिनका नाम था सेल्यूकस निकेटर, इनका एक राजदूत चंद्रगुप्त के दरबार में था, उसका नाम क्या था यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन ए में मेगस्थनीज, ऑप्शन डी में ऑप्शन बी है डिमेकस या फिर डायमेकस, इसके बाद में ऑप्शन सी है फायान या फिर ऑप्शन डी अर्थात हुएन सांग। तो इसका जल्दी से आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा। अर्थात चंद्रगुप्त के दरबार में एक पश्चिमी एशिया के यूनानी राजा जिनका नाम था सेल्यूकस निकेटर, इनका राजदूत रहता था, उसका नाम क्या था? चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, अर्थात इनका नाम था मेगस्थनीज। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का एक राजदूत था। इसके बाद में जो डिमेकस और डायमेकस है ये बिंदुसार के समय में आया था, और इसके बाद में जो फायान है ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के काल में आया था, जबकि जो हुएन सांग है ये वर्ष के काल में, ये हर्ष के काल से संबंधित है। ओके, हर्षवर्धन के काल से संबंधित है हुएन सांग। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन को। तो ग्यारहवां क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है। मेगस्थनीज ने भा, भारत में जो कुछ देखा उसका विवरण दिया। सम्राट के विषय में उसने उसके विवरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन दिया जा रहा है, सम्राट के जनता के सामने आने के अवसर पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न होता था। इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है, उसके अंगरक्षक सोने व चांदी से सजे हाथियों पर सवार रहते थे। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर के चलते थे, पेड़ों को लेकर के चलते थे। ओके, इसके बाद में जो तीसरा कथन दिया जा रहा है वो ये है कि राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते थे। तो इन तीनों में से कौन से कथन सही है ये आपको बताना है कुछ कूटों की सहायता लेकर के। पहला कूट है कि केवल पहला कथन सही है और दोनों कथन गलत है, अर्थात सम्राट जो थे वो जब जनता के सामने आते थे तब शोभा यात्रा निकाली जाती थी और जो जश्न थे वो मनाए जाते थे।
इसके बाद में ऑप्शन बी दिया जा रहा है कि केवल दूसरा कथन सही है, अर्थात केवल जो राजा होते थे उनके जो अंगरक्षक थे वे सोने और चांदी से सजे हुए हाथियों पर सवार रहते थे और कुछ अंगरक्षक जो थे वो पेड़ लेकर के चलते थे। इसके बाद में जो ऑप्शन सी दिया जा रहा है केवल एक और दो सही है, अर्थात जो मैंने अभी दो बताए हैं आपको, ये वाला और ये वाला, ये दोनों सही हैं, ठीक है। बाकी जो तीसरा ये गलत है। ऑप्शन डी में दिया जा रहा है कि जो तीसरा है ये भी सही है, पहला सही है, दूसरा भी सही है, अर्थात उपरोक्त तो सभी कथन सही है। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ये तीनों कथन सही हैं। अब इसकी व्याख्या को भी देख लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे हमको हमारे पूर्वजों के विषय में जानकारी मिलती है, हमारे इतिहास के विषय में जानकारी मिलती है। तो दिया जा रहा है कि उपरोक्त तीनों कथन सही हैं। मेगस्थनीज के वर्णन से पता चलता है कि सम्राट को सोने की पालकी में जन, सोने की पालकी में जनता के सामने लाया जाता था तथा उसके जनता के सामने आने पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता था। ये जश्न लिखा है, ओके, जश्न मनाया जाता था। और इसके लिए दो पॉइंट भी दिए जा रहे हैं कि अंगरक्षक जो थे, अंगरक्षक अलंकृत हाथियों पर सवार होते थे, ठीक है, जो कि सोने की, सोने से अलंकृत होते थे, ठीक है। और इसके अंदर कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर भी चलते थे। इस पर प्रशिक्षित तोतों का झुंड होता था जो कि सम्राट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता था। आप लोग ये समझिएगा कि आज से पहले जो राजा लोग थे वो किस प्रकार से उसकी सुरक्षा में रहते थे। पहले पेड़ों को साथ में लेकर के चलते थे लोग, ठीक है। और इसके साथ साथ जो राजा होते थे वो एक घेरे बंद सुरक्षा, बहुत ही कड़ी सुरक्षा के बीच में रहते थे, ठीक है। और इसके साथ साथ कुछ प्रशिक्षित तोते भी थे, अर्थात पक्षी थे, जो कि राजा के सर के आसपास मंडराते रहते थे, घूमते रहते थे झुंड के रूप में, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर दूसरा पॉइंट दिया जा रहा है कि राजा को हमेशा डर रहता था कि कोई उसकी हत्या ना करे, इसलिए हथियारबंद महिलाओं से घिरा रहता था। अर्थात देखिएगा महिलाओं, देखिएगा हथियारबंद पुरुषों के से घिरा रहे, ये तो बात समझ में आती है, लेकिन महिलाओं से घिरे रहते थे, ये थोड़ी सी टेढ़ी बात है, ओके। क्या है कि जो पहले के राजा थे उनको ये डर रहता था कि कहीं उनकी कोई हत्या ना कर दे, क्योंकि पहले जो रंजिश थी वो काफी चलती रहती थी, इसलिए ये हथियारबंद महिलाओं से घिरे रहते थे। और उनका जो खाना होता था वो जब खाना खाते थे तो अपना खाने से पहले कुछ खास नौकरों को उसको खिलाया जाता था, वो इसको उसको चखते थे और चखने के बाद में उस वो राजा को खाते थे, जिससे कि उसमें जहर ना हो। इसके बाद में जो राजा थे पहले के, वे लगातार दो रातों तक एक ही कमरे में नहीं सोते थे। क्यों? क्योंकि अगर वो दो रातों तक एक ही कमरे में सोएंगे तो उनको डर था कि कहीं कोई इसके खिलाफ एक कोई षड्यंत्र रच के हमें मार ना दे, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को, जो कि आप सभी लोगों के समक्ष है।
तो बारहवां क्वेश्चन दिया जा रहा है कि अशोक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, अशोक ऐसा पहला शासक था जिसने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपना संदेश पहुँचाने की कोशिश की। इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है, अशोक से, अशोक के ज्यादातर अभिलेख खारोष्टी लिपि में मिलते हैं, अर्थात अशोक ने जो भी अभिलेख लिखाए थे उनमें ज्यादातर अभिलेख खारोष्टी लिपि में मिलते हैं। इसके बाद में तीसरा कथन दिया जा रहा है, अब अशोक ने अपने एक अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया। तो इन तीनों में से कौन से कथन सही हैं ये आपको बताना है इन कूटों के माध्यम से, अर्थात जो तो ऑप्शन ए केवल एक सही है, ऑप्शन बी केवल दूसरा कथन सही है, ऑप्शन सी केवल एक और तीन सही है, या फिर ऑप्शन डी केवल एक दो तीन तीनों कथन सही है। चलिए इसका आंसर जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, हम आपके कमेंट का इंतजार कर रहे हैं। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात केवल एक और तीन, ये तीन दोनों कथन सही है, और जो दूसरा कथन है ये वाला गलत है। जो अशोक के ज्यादातर अभिलेख थे इनको प्राकृत भाषा में लिखा गया था, ना कि ब्राह्मी लिपि में। प्राकृत और जो ब्राह्मी लिपि है इसमें लिखा गया था, खारोष्टी लिपि में नहीं। सॉरी, यहाँ पर मैं ब्राह्मी लिपि में बोल गया था। तो क्या है कि जो अशोक के ज्यादातर अभिलेख थे उनको प्राकृत भाषा में और ब्राह्मी लिपि में लिखा गया था, खारोष्टी लिपि में इनको एक भी जो तो अभिलेख नहीं लिखे गए थे। इसके बाद में क्या है कि हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन को, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। कलिंग युद्ध के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, अशोक ने राजा बनने के आठ साल बाद, बाद कलिंग युद्ध, कलिंग विजय की थी। अर्थात जब अशोक राजा बना था तो राजा बनने के इसने आठ साल बाद कलिंग विजय किया था। इसके बाद में दूसरा कथन है, इस युद्ध में डेढ़ लाख लोग बंदी बनाए गए थे। तीसरा कथन है, इस युद्ध में एक लाख से अधिक लोग मारे गए थे। चौथा कथन है, कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। तो जल्दी से हमको इसका आंसर दीजिएगा कि इसमें से कौन सा कथन सही होगा, ऑप्शन ए, बी या फिर सी, अर्थात एक, दो, तीन या फिर चार। इसका आंसर आपको कुछ इस प्रकार से देना है, जैसे कि तेरह का ए सही है, तो एक मिनट इसके कुछ कूट दिए जा रहे हैं, कूट के माध्यम से आपको आंसर देना है। ओके, ऐसे आप नहीं दे पाएँगे। तो पहला कूट है कि केवल एक और दो सही है, केवल पहला एक कथन सही है और दूसरा कथन सही है। इसके बाद में ऑप्शन बी केवल दो और चौथा कथन सही है, ऑप्शन सी केवल तीन और चार सही है, ऑप्शन डी अर्थात एक दो तीन चार ये सभी कथन सही हैं। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है। ओके, तो इसकी हम लोग अब थोड़ी सी इसको भी देख लेते हैं व्याख्या को। कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। अशोक ने अपने एक अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया है। उसने कहा है कि राजा बनने के आठ साल बाद मैंने कलिंग विजय की। लगभग डेढ़ साल, डेढ़ लाख लोग बंदी बनाए गए और एक लाख इससे भी ज्यादा लोगों को मारा गया। इससे मुझे अपार दुख हुआ। क्या है कि जब इन्होंने, जब अशोक ने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी, इसके बाद इनको बहुत ही दुख हुआ था और इन्होंने धम्म को अपना लिया था। ठीक है, तो इसमें क्या हुआ था कि डेढ़ लाख से ज्यादा लोगों को बंदी बना लिया गया था, गुलाम बना लिया गया था और एक लाख से अधिक लोग जो थे उनको मार दिया गया था। इससे इनको बहुत ही दुख हुआ था। और ये जो राजा ने, अशोक ने जो ये युद्ध जीता था, ये राजा बनने के आठ साल बाद इन्होंने ये युद्ध जीत पाया था। ओके, तो ये बहुत ही बड़ा युद्ध माना गया था। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। कलिंग युद्ध में जनहानि से दुख होकर, दुखी होकर के अशोक ने धम्म, धम्म, ठीक है, धम्म को हम धर्म भी कह सकते हैं, ठीक है, धम्म अर्थात धर्म, तो धम्म का पालन करने एवं दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया था। धम्म के संदर्भ में विचार, उसके विचार निम्नलिखित हैं, अर्थात धम्म के संदर्भ में जो अशोक के विचार हैं वो यहाँ पर दिए जा रहे हैं। पहला कथन, अशोक का मानना था कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से अच्छा है। बहुत ही अच्छा ये आप उनका विचार था। ठीक है, इसके बाद में दूसरा विचार है, वह चाहता था कि उसके उसके बाद उसके बेटे और उसके बाद में उसके पोते, ठीक है, युद्ध ना करें, इसके बदले वे धम्म में अभिवृद्धि में, धम्म की अभिवृद्धि में योगदान दें, अर्थात धर्म को बढ़ावा देने में वो अपना योगदान दें, युद्ध ना करें। ठीक है, और इसके लिए आप अगर इसको आंसर देना है तो आप उपयुक्त कथनों के माध्यम से इसका आंसर दे सकते हैं। अर्थात ऑप्शन ए केवल दूसरा सही है, ऑप्शन जो तो बी केवल पहला कथन सही है, ऑप्शन सी अर्थात एक और दो दोनों सही हैं, ऑप्शन डी इनमें से कोई भी सही नहीं है, दोनों ही कथन गलत हैं। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि अशोक ने जो दो बातें अशोक की यहाँ पर लिखी गई हैं, क्या ये दोनों बातें सही हैं या फिर गलत हैं। चलिए अभी इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात दोनों ही बातें सही दी गई हैं। कलिंग दिया जा रहा कलिंग अभिलेख में धम्म के विषय में अशोक ने कहा है कि मैं मानता हूं कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से अच्छा है, ज्यादा अच्छा है। मैं यह अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्तीर्ण कर रहा हूं ताकि मेरे बाद मेरे बेटे और उनके बाद में बेटों के बेटे अर्थात मेरे पोते भी युद्ध ना करें। इसके बदले उन्हें यह सोचना चाहिए कि धम्म को कैसे बढ़ाया जाए। धम्म शब्द का संस्कृत के धम्म शब्द संस्कृत के धर्म शब्द का प्राकृतिक रूप है। ठीक है, तो जो जिसको हम लोग आज धर्म बोलते हैं उसको पहले धम्म कहा जाता था। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 को। तो ये आप सभी लोगों के सामने इसका आंसर भी है। अशोक ने जगह जगह पर लोगों को शिक्षा देने के लिए अधिकारियों की नियुक्ति की थी। इन अधिकारियों को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता था? तो इन सभी अधिकारियों को धम्म महामात के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से? धम्म महामात। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 को। इसका भी आंसर आप सभी लोगों के सामने है। दिया जा रहा है कि आधुनिक भारत की ज्यादातर लिपियां पिछले सैकड़ों वर्षों में निम्नलिखित में से किस लिपि से उत्पन्न हुई हैं?
इसके ये सारी लिपियां ब्राह्मी लिपि से उत्पन्न हुई हैं। ठीक है, इसकी यहाँ पर व्याख्या दी जा रही है। आधुनिक भारत की ज्यादातर लिपियां जैसे कि देवनागरी, तमिल, बांग्ला और इसके बाद में मलयालम, ये सभी ब्राह्मी लिपि से उत्पन्न हुई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17 को। दिया जा रहा है कि धम्म के धम्म के प्रचार के लिए अशोक ने जिन साधनों का प्रयोग किया उनके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, अशोक ने अपने संदेश इन संदेश कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवाए थे। दूसरा कथन, उसने अधिकारियों को आदेश दिया कि वे राजा के आदेशों को उन लोगों को पढ़कर के सुनाएं जो खुद नहीं पढ़ सकते। तीसरा कथन, अशोक ने धम्म के विचार को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस तथा श्रीलंका में भी दूत भेजे थे। तो इसके बाद में जो तो इन कूटों के माध्यम से आप अपने आंसर को दे सकते हैं। अर्थात सत्रह का ए सही, अर्थात केवल एक सही है, दूसरा तीसरा ये दोनों गलत हैं। या फिर ऑप्शन बी अर्थात सत्रह का केवल दूसरा और तीसरा सही है और जो पहला कथन ये वाला गलत दिया जा रहा है। या फिर ऑप्शन सी अर्थात के सत्रह का केवल एक और दो कथन सही है, तीसरा कथन गलत है। या फिर ऑप्शन डी ये तीनों ही कथन सही हैं। चलिए जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, आपके आंसर का हमको इंतजार रहता है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात तीनों कथन सही हैं। ठीक है, अशोक ने धम्म का धम्म के प्रसार के लिए उपयुक्त सभी कदम उठाए थे, अर्थात तीनों कथन सत्य हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 को। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। दिया जा रहा है कि अपनी प्रजा के लिए अशोक द्वारा दिए आदेशों, दिए संदेशों दिए संदेशों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा। पहला कथन, विभिन्न अवसरों पर किए जाने वाले अनुष्ठान और कर्मकांड किसी काम के नहीं है। ये किसने कहा था? ये कहा था अशोक ने। तो ये इसके इन्होंने आदेश दिए थे, तो इसको आप बताइएगा कि सही है या फिर गलत है। इसके बाद में दूसरा जो इसका संदेश था वो ये था, उसने कर्मकांड के स्थान पर दूसरी रीतियां बताई थी। ये रीतियां अपने आदेशों द्वारा अपने दासों, एक मिनट, अपने दासों और नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, बड़ों का आदर करना, सभी जीवों पर दया करना और ब्राह्मणों तथा श्रमणों को दान देना था। अर्थात जो ये अशोक था, इसने अपनी प्रजा को कुछ संदेश दिए थे। ठीक है, कुछ संदेश दिए थे, उनमें से यहाँ पर दो दिए जा रहे हैं कि इस अशोक ने कहा था कि ये जो कर्मकांड है, ये अनुष्ठान है, ये ना करें। ठीक है, उन्होंने कहा था जो हम लोग विभिन्न अवसरों पर कर्मकांड करते हैं, अनुष्ठान करते हैं, ये करने की आवश्यकता नहीं है और इसकी जगह पर हमें ब्राह्मणों को दान देना चाहिए, दासों और नौकरों के साथ में अच्छा व्यवहार करना चाहिए, बड़ों का आदर करना चाहिए, सभी जीवों पर दया करनी चाहिए। इसका आपको बताना है आंसर की उपयुक्त में से कौन से कथन सत्य हैं, केवल एक, केवल दो, केवल एक और दो दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इन ऑप्शनों के माध्यम से आप आंसर को बता सकते हैं।
चलिए इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, ओके, अर्थात दोनों कथन सत्य हैं। इसकी व्याख्या दी जा रही है कि अशोक ने बच्चों के जन्म और इसके बाद में यात्रा शुरू करने, विवाह करने आदि अवसरों पर जो किए जाने वाले कर्मकांड हैं और अनुष्ठान हैं, ठीक है, इनके स्थान पर मानवता संदेश अपनी प्रजा को दिया था। अर्थात आप ये सभी ना करें और मानवता का पालन करें, ठीक है, सभी जीवों पर दया दिखाएं, ब्राह्मणों और समणों को दान दें और इसके साथ साथ जो नौकर हैं, जो दास हैं, उनसे अपना अच्छा व्यवहार दिखाएं। इन्होंने कहा था कि जो आप शादी विवाह में या फिर कोई भी काम करते हैं, अच्छा काम जैसे कि यात्रा शुरू करने जा रहे हैं या फिर बच्चे का जन्म हुआ, तो इन अवसरों पर कर्मकांड और जो अनुष्ठान इनमें अपने पैसे को बर्बाद ना करें। ये अशोक ने कहा था। ये कितना सही है कितना गलत है ये तो आप लोग समझते ही होंगे, क्योंकि ये कहने की आवश्यकता हमको नहीं है। इसके बाद में ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 19 आप सभी लोगों के सामने है। मौर्य साम्राज्य का पतन लगभग कितने वर्ष पूर्व हुआ? ऑप्शन ए आज से 2200 वर्ष पूर्व, ऑप्शन बी आज से 1500 वर्ष पूर्व, ऑप्शन सी अर्थात 1000 साल पहले, या फिर ऑप्शन डी 2000 वर्ष पूर्व। जो मौर्य साम्राज्य है इसका पतन कब हुआ? तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात मौर्य साम्राज्य का पतन जो हुआ था ये आज से लगभग 2200 वर्ष पूर्व हुआ था। और ये क्यों हुआ था इसका कारण तो आप लोग खुद ही समझिएगा, निकाल लीजिएगा, क्योंकि देखिएगा इसकी स्थापना की थी किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। किसके जो तो संरक्षण में की थी? ये की थी इस चाणक्य के संरक्षण में, ठीक है, क्योंकि चाणक्य इनके गुरु थे और चाणक्य के बिना ये कुछ भी नहीं कर सकते थे, ये बात मान लीजिए। क्योंकि जो चंद्रगुप्त मौर्य इनकी कहानी को आप लोगों ने सुना होगा, कई दिनों तक ये टीवी पर, पर इसका जो तो सीरियल भी आया था, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले एक प्रश्न को जो कि आप सभी लोगों के समक्ष है। ये कुछ विश्व के इतिहास के दो तीन प्रश्न मैंने रख लिए हैं, महत्वपूर्ण थे इसलिए रख लिए हैं। क्वेश्चन नंबर 20 दिया जा रहा है कि चीन की दीवार का निर्माण कार्य लगभग कितने वर्ष पूर्व शुरू हुआ था? तो इसका यहाँ पर डायरेक्टली आंसर दिया जा रहा है कि ऑप्शन बी सही है, अर्थात 2400 वर्ष पूर्व चीन की दीवार का निर्माण कार्य शुरू हुआ था। अभी क्यों हुआ था? तो मौर्य साम्राज्य के उभरने के उभरने से थोड़ा पहले लगभग 2400 वर्ष पूर्व, ठीक है, 2400 वर्ष पहले चीन में सम्राटों ने चीन की दीवार का निर्माण शुरू किया था। इसे बनाने का उद्देश्य सीमा, जो उत्तरी सीमा है उससे पशुपालन पशुपालक लोगों से रक्षा करना था, ठीक है। अब इसे बनने में कितना समय लगा, अगला प्रश्न ये आता है, चीन की दीवार के निर्माण में कितना समय लगा? तो इसके यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, लगभग 2000 वर्ष या फिर 200 वर्ष या फिर 100 वर्ष या फिर 1500 वर्ष। तो इसका जो ऑप्शन ए है बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात चीन की दीवार के निर्माण में 2000 वर्ष लगे थे। क्यों? क्योंकि 2000 वर्ष इसलिए लगे थे क्योंकि साम्राज्य की जो सीमाएं थी ये बदलती रही थी। अब साम्राज्य की सीमाएं क्यों बदली थी? क्योंकि कई देखिएगा ये जो ये दीवार है ये बहुत लंबी है, लगभग यही कुछ चौंसठ के चौंसठ सौ किलोमीटर लंबी है, ठीक है, 6400 किलोमीटर लंबी है शायद, ठीक है, कंफर्म नहीं बता सकता लेकिन शायद ये इतनी ही लंबी है। आप लोग एनसीईआरटी को एक बार देख लीजिएगा, उसमें इसकी बताई गई, इसकी समरी में मैंने बताया, जब मैंने समरी को पढ़ाया था क्लास सिक्स की NCERT History की, तो उसमें मैंने बताया था। ओके, तो ये लास्ट में ही आपको मिलेगा, अगर आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। इसी के साथ आज का चैप्टर समाप्त होता है और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें। हमारे इस दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर UPSC civil service exam IAS की तैयारी स्टार्टिंग से एक proper way में कराई जा रही है और नोट्स भी दिए जा रहे हैं। जिन लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स चाहिए हैं वो हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करें eight five seven seven eight eight seven seven eight eight five nine three four, ये मेरा नंबर है। ओके, पचासी सतासी अट्ठासी पचासी सतहत्तर अट्ठासी उनसठ चौंतीस, ये नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। ओके, तो आप वहां से जाकर के हमको मैसेज कर सकते हैं, आपको एनसीईआरटी के नोट्स दिए जाएंगे। ओके, अभी हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि अगर आप अभी नोट्स लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। प्रीलिम परीक्षा पास में और एनसीईआरटी जो है ये हमारे प्रीलिम परीक्षा के लिए ही महत्वपूर्ण होती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।